निश्चित रूप से इस वीडियो में नीम की पत्तियों के संभावित लाभों के बारे में जानकारी साझा करने में खुशी होगी। नीम की पत्तियां anti-inflammatory यौगिक से भरपूर होते हैं, जो शरीर में सूजन को कम करने में मदद कर सकती है। यह गठिया या अन्य सूजन संबंधी विकारों जैसी स्थितियों के लिए फायदेमंद हो सकती है। नीम की पत्तियां में प्राकृतिक जीवाणुरोधी और एंटीफंगल गुण होते हैं। इन्हें पारंपरिक रूप से मुहासे और विभिन्न फंगल संक्रमण जैसी त्वचा स्थितियों के लिए उपयोग किया जाता है। नीम की पत्तियां चबाने या नीम आधारित टूथपेस्ट का उपयोग करने से मौखिक स्वास्थ्य में सुधार हो सकता है। नीम में जीवाणुरोधी गुण होते हैं, जो दांतों की समस्या पैदा करने वाली बैक्टीरिया से निपटने में मदद कर सकती है। कुछ अध्ययनों से पता चलता है कि रक्त शर्करा के स्तर पर सकारात्मक प्रभाव डालती है। वे रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रण करने में मदद कर सकती है, जिससे वे मधुमेह वाले व्यक्तियों के लिए संभावित फायदेमंद हो सकते हैं। नीम की पत्तियां स्वस्थ पाचन तंत्र को बढ़ावा देने में अपनी भूमिका के लिए जानी जाती है। वे पाचन संबंधी समस्याओं को कम करती है और समग्र आंत स्वास्थ्य का समर्थन करती है। नीम की पत्तियां में antioxidant भी मौजूद होते हैं, जो मुक्त कणों से लड़कर प्रतिरक्षा प्रणाली का समर्थन कर सकती है। समग्र कल्याण के लिए एक स्वस्थ प्रतिरक्षा प्रणाली महत्वपूर्ण है। माना जाता है कि नीम की पत्तियां में रक्त शुद्ध करने वाले गुण भी मौजूद होते हैं, जो नीम के नियमित सेवन या उपयोग रक्त को विषहरण करने में मदद कर सकता है। नीम एक प्राकृतिक कीट विकर्षक है। इसका उपयोग अक्सर कीड़ों को दूर रखने, स्वस्थ रहने के लिए वातावरण को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न रूपों से उपयोग किया जाता है। नीम की पत्तियां स्कैल्प और बालों को स्वस्थ बनाए रखने के लिए सहायक होती है। इस वीडियो में बताई गई हेल्थ जानकारी अगर आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर करें और हमेशा स्वस्थ रहें।